श्यामनगर के बच्चों में दिखा कोरोना टेस्ट के प्रति भारी उत्साह। वहीं कोरोना टीम के आने की खबर सुनते ही क्षेत्रीय लोगों ने घर के अंदर से लगाई कुंडी।
कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए जनपद फिरोजाबाद के चंदवार गेट के समीप श्याम नगर गली नंबर पाँच में एक महिला की कोरोना जाँच पॉजिटिव आने से पूरी गली में हड़कंप मच गया। स्वास्थ्य विभाग ने बिना कोई लापरवाही किए सुबह ही डाल दिया वहाँ अपना डेरा। स्वास्थ्य विभाग के इस सराहनीय कार्य और बिना देरी किए कोरोना जाँच शिविर के लगाने की क्षेत्रीय लोगों ने प्रशंसा की। किंतु स्वास्थ्य विभाग के टीम कर्मियों का कहना था कि वहाँ के लोगों ने टीम कर्मियों को देखते ही अंदर से अपने घरों के दरवाजे बंद कर दिए। जब स्वास्थ्य कर्मियों को इस बात का पता लगा तो उन्होंने क्षेत्रीय थाना प्रभारी एसएचओ लाइन पार से बात की और मदद के लिए पुलिस कर्मियों को बुलवाया। क्षेत्रीय लोगों ने देखा कि थाना प्रभारी ने तत्काल फोन करने के तुरंत बाद ही पुलिस कर्मियों को स्वास्थ्य कर्मियों की सहायता के लिए भेज दिया, जिससे लोगों का अधिक से अधिक कोरोना टेस्ट हो सके। वहीं दूसरी तरफ स्वास्थ्य कर्मियों का कोरोना टीम का यह भी कहना था कि जहाँ बुजुर्ग और बड़े महिला और पुरुषों में कोरोना टेस्ट को लेकर काफी भय था, तो दूसरी तरफ छोटे-छोटे बच्चे कोरोना के जाँच के लिए उत्सुक दिखे। कोरोना की जाँच करने आई टीम का यह भी कहना था कि वहां के बुजुर्गों यह कानाफूसी करते नजर आए कि कोरोना के बहाने उन्हें सरकारी अस्पताल में भर्ती कर दिया जाएगा और किसी की किडनी निकाली जाएगी या किसी को जहर का इंजेक्शन देकर मार दिया जाएगा। काफी समझा बुझाने के बाद प्रशासन की मदद से जबरन लोगों का कराया गया कोरोना टेस्ट। स्वास्थ्य कर्मियों का यह भी कहना था कि वहां के महिला और पुरुषों की अपेक्षा वहां के छोटे-छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों में इस कार्य के प्रति जागरूकता अधिक देखने को मिली और उन्होंने उन सभी बच्चों का धन्यवाद व्यक्त किया और बच्चों के इस नेक कार्य के प्रति जागरूकता के लिए उनकी पीठ भी थपथपाई।
ये श्यामनगर गली नंबर पाँच है। इसमें कोरोना का एक पेशेंट बताया गया है। तो लोग वागों से कही गई है जाँच कराने के लिए कैंप जुड़ा लगा हुआ है, लेकिन वो लोग घर में किवाड़ लगा लगा के बैठ गए, जाँच अपनी करा नहीं रहे हैं। सही जड़ कोई भी फिर निकलता है तो फिर उसमें क्या दिक्कत होगी सब लोगों के लिए। चाहती हूँ कि सब लोग अपनी अपनी जाँच करा लें।
मेरा नाम मोहित शर्मा है। यहाँ कोरोना की जाँच चल रही है और सभी लोग बारी बारी से अपनी जाँच करा रहे हैं और ये टीम भी वैसे संघर्ष कर रही है, मतलब जिससे कि सारे लोग एक एक करके जाँच कराएँ। पुलिस वाले भी यहाँ हमारे साथ खड़े हुए हैं, वो भी जाँच कराने के लिए वो कर रहे हैं प्रोत्साहित। कुछ डर का भावना है, डर की मतलब थोड़ी वो लग रही है कोरोना की जाँच के चक्कर में, कुछ ऐसा लगता है डर के कहीं वो ना हो जाए।
मैं डॉक्टर गंधर्व, हमारा जो हमारे नोडल अधिकारी की तरफ से जो आज कैंप श्यामनगर में लगाया गया है, लेकिन सभी लोगों को समझाया जा रहा है, लेकिन सुनने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन यहाँ पर कोरोना की केस बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन सब लोगों को समझाया गया, कई बार समझाया गया है, लेकिन फिर भी नहीं। इसमें दोनों टेस्ट किए जा रहे हैं, रैपिड जो पंद्रह मिनट में रिजल्ट देती है और आर टी पी सी आर जो दो, दो दिन के बाद रिपोर्ट आती है। इसमें बस यही कहना है कि सभी लोगों को दोबारा से चेक कराएँ, केस बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है।
फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट।